Hello friends, welcome to my channel. I am Manoj Kumar. Basically दोस्तों आज जो बात करने वाले हैं, आज बात करने वाले हैं हम डुप्लीकेट डेटा को। किसी भी टेबल में जब कभी डुप्लीकेट डेटा जो आ जाता है उसको डिलीट करने के लिए क्या करना चाहिए, क्या अप्रोच होनी चाहिए और कौन सी अप्रोच को कब यूज करना चाहिए। सो, दोस्तों इस कंसेप्ट को समझने के लिए सीधे लैब की तरफ चलते हैं। लैब में एक टेबल क्रिएट करते हैं, उस टेबल के ऊपर डुप्लीकेट डेटा क्रिएट करते हैं और फिर अपने कंसेप्ट की तरफ आगे बढ़ते हैं। सो, दोस्तों अगर मैं बात करूं कि कोई टेबल किस तरीके के स्ट्रक्चर की हो सकती है, टेबल क्रिएट करने से पहले उसके स्ट्रक्चर को थोड़ा गौर से देखते हैं। देखिए कुछ कॉलम हो सकते हैं जो इंफॉर्मेशन को आपके कैप्चर कर रहे होंगे। साथ में एक चीज, एक आईडी का कॉलम मैंने यहाँ पे लिया है जो मेरा primary key है। या तो आपकी टेबल में primary key होगी या नहीं होगी, यही दो सिनेरियो बनते हैं। अब अगर primary key होगी तो दोस्तों उसके अंदर एक कॉलम जो आईडी का है ये हमेशा यूनिक होगा और नॉट नल होगा, मतलब नल कभी नहीं होगा और हमेशा यूनिक होगा। तो इसी के बेसिस पे मेरी दो अप्रोच जो है वो सेग्रीगेट हो जाती है डुप्लीकेट डेटा को डिलीट करने के लिए। तो सबसे पहले एक टेबल क्रिएट करते हैं। टेबल के अंदर एक आईडी का कॉलम है तो सिंपली मैं इसको सेलेक्ट करता हूं। ये एक टेबल दोस्तों मेरी क्रिएट हो गई। टेबल का सेलेक्ट चलाता हूं। अभी टेबल में मेरे कुछ नहीं है क्योंकि आईडी का कॉलम मैंने रखा हुआ है, तो आईडी को यूनिक रखने के लिए मैं मैनुअल एंट्री ना करते हुए दोस्तों एक सीक्वेंस का यूज करूंगा। सिंपली दोस्तों देखिए यहाँ पे एक सीक्वेंस मैंने क्रिएट कर लिया, आप नीचे देख सकते हैं। अब मैं कुछ एक डेटा अपनी टेबल में इंसर्ट करूंगा। लेट से मैंने एक रो ये इंसर्ट की, एक रो ये इंसर्ट की और एक रो ये इंसर्ट की। अब अपनी टेबल के अंदर सेलेक्ट देखूंगा तो मेरे को यहाँ पे तीन रिकॉर्ड दिखाई दे रहे हैं जो मैंने रिसेंटली अभी अभी इंसर्ट किए। अगर मैं किसी और रीजन से ये बाय मिस्टेकनली अब यहाँ पे मैं इसको डुप्लीकेट कर देता हूँ कि भाई किसी भी रीजन से कोई भी डेटा जो है एक बार आया है, दस बार आया, बट वो डुप्लीकेट आ गया, किसी भी रीजन से डुप्लीकेट आ गया। अब मैं अगर यहाँ पे देखता हूँ इस डेटा को ऑर्डर बाई कर लेते हैं एक बार, सो that थोड़ा सा समझ में आए। ऑर्डर बाई कर लेते हैं टू, जो ऑर्डर नंबर है। ये देखिए दोस्तों, अगर मैं यहाँ देखूं आईडी कॉलम को आपको नहीं देखना है, इतना डेटा आपके पास ये एक चुनमुन जो है उस वाले वेंडर का डुप्लीकेट है, दूसरे का इतना डेटा आपके पास डुप्लीकेट है, दूसरे के पांच हैं और तीसरे का भी कुछ कुछ डेटा डुप्लीकेट है। अब डुप्लीकेट डेटा हमेशा किसी ना किसी गलती से या किसी गलत प्रोसेस से या किसी रीजन से आ जाता है डुप्लीकेट। अगर डुप्लीकेट आ भी रहा है और वो डेटा आपके लिए करेक्ट है, इट मीन्स वो डेटा आपके लिए ठीक है, बट डुप्लीकेट आ गया और आपका कोई प्रोसेस फेल कर रहा है तो उस डुप्लीकेट डेटा को रिमूव करने के लिए अब क्या स्ट्रेटजी लेनी है। देखिए दोस्तों, हमें क्लियरली यहाँ पे एक चीज़ तो पता ही है कि मेरे हर एक कॉलम के अंदर एक आईडी है। तो सबसे पहले बहुत सारे तरीके हो सकते हैं डुप्लीकेट डेटा को रिमूव करने के, हम कई सारे तरीके की बात अपनी लैब में जरूर करेंगे, तो उनमें से ही एक तरीके की बात आज यहाँ पे हम करने वाले हैं। देखिए दोस्तों, ये एक मेरी डिलीवरी की टेबल है जिसके अंदर मेरी आईडी का ये जो कॉलम है, अगर मैं किसी तरीके से, आप गौर कीजिए डेटा पे, अगर मैं किसी तरीके से सिस्टम को ये बोल दूं कि जो सेलेक्टेड डेटा है, जो ग्रुप्ड डेटा है, जो चुनमु, अगर मैंने जो ब्लू सेलेक्टेड किया है, ये किसके बेसिस पे ग्रुप हो रखा है, ये हो रखा है processing flag, vendor code, transaction type and order number के बेसिस पे ग्रुप मेरा ये पूरा का पूरा डेटा हो रखा है। और जो ट्रांजैक्शन आईडी है, जो आईडी है, अगर मैं सिस्टम को ये बोल दूं कि जो सबसे मिनिमम वाली आईडी है, मतलब जो रिकॉर्ड इस वाले डिटेल के साथ सबसे पहले आया है, अगर उसको स्किप कर दें, उसके अलावा जितने भी रिकॉर्ड हैं जो कि मेरे ये वाले हैं, अगर ये डिलीट हो जाएं तो मेरी डुप्लीकेसी ऑटोमेटिकली ख़त्म हो जाएगी। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे दोस्तों, डेटा को ग्रुप करेंगे। मैं आपको ग्रुपिंग दिखाता हूँ कैसे ग्रुपिंग यहाँ चल रही है। ये देखिए दोस्तों, ग्रुप बाई आप बहुत अच्छे से जानते हो ग्रुप बाई कैसे यूज होता है, और पहले एक के ऊपर करके दिखाता हूँ सो दैट आपका जो कंसेप्ट है वो आपका क्लियर हो जाए। वेंडर कोड को चुनमुन के लिए फ्रीज कर लेते हैं दो मिनट के लिए दोस्तों। अब देखिए दोस्तों, मैं कहता हूँ मिनिमम आईडी, अगर मैं यहाँ भी देखूँ तो मिनिमम आईडी मुझे वन दिखाई दे रही है इन सभी के अंदर, तो मैं वन वाली आईडी को यहाँ निकालता हूँ, वन निकली। मैक्स आईडी क्या है, मैक्स आईडी भी देख लेते हैं, फिफ्टीन। ये आपका कॉल होगा कि आप आने वाले डेटा में से जो डेटा आया है उस डेटा में से आपको सबसे पहले आईडी वाला डेटा चाहिए, मिनिमम आईडी वाला या मैक्स आईडी वाला डेटा चाहिए। दोस्तों ये मिन मैक्स का जो कॉल है ये आपकी रिक्वायरमेंट का होना चाहिए, आपका होना चाहिए, उसके बेसिस पे ही आप उस पर्टिकुलर रिकॉर्ड को फ्रीज कर लेंगे। जैसा कि देखिए यहाँ पे मैं क्या बता रहा हूँ सिस्टम को, यहाँ पे मैं सिस्टम को यही बता रहा हूँ कि जो मैक्स आईडी है वो कितनी है वो मुझे बता दे। अब एक इनर क्वेरी मार के, एक इनर क्वेरी करके मैं इसको डिलीट करूंगा। देखिए कैसे, और डिलीट भी चुनमुन के लिए करते हैं सो दैट कंसेप्ट और बेहतर तरीके से क्लियर हो। ये लिया, वेयर कंडीशन में आईडी तो लगी हुई है, इसको हमने फ्रीज कर लिया चुनमुन। अभी अगर सेलेक्ट दिखाता हूं तो देखिए सेलेक्ट आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। कितने रिकॉर्ड आ रहे हैं मेरे पास, फाइव रिकॉर्ड आ रहे हैं। अब मुझे मिनिमम रखना है या मैक्सिमम, ये मेरी कॉल है। लेट से मैं मिनिमम रिकॉर्ड जो था मैं इसको रोकना चाहता हूँ, इसको कंटेन करना चाहता हूँ, इसको इसके अलावा जितने भी हैं उनको डिलीट करना चाहता हूँ। तो उसके लिए सिंपली मुझे क्या करना है, इसी रिकॉर्ड को नॉट इन कर देना है अपने आईडी से। तो सिंपली मैंने ग्रुपिंग किया, ये देखिए ग्रुपिंग किया, और ग्रुपिंग करने के बाद मैंने डिलीट कर दिया। आप यहाँ पे वेंडर कोड का भी ज्वाइन लगा सकते हैं सो दैट किसी और के लिए ना चले। यहाँ पे एक वेयर कंडीशन डाल सकते हैं अगर डालनी चाहें कि vendor code equal to vendor code, दोनों के अंदर एलियास दे सकते हैं। देखिए ये जेड कर दीजिए, इसको ए कर दीजिए, ए डॉट कर दीजिए। ये इन चीज़ों का आपको हमेशा ध्यान रखना है दोस्तों, क्योंकि ये चीज़ें आपको कोई भी नहीं सिखाएगा कि इन चीज़ों का मतलब क्या है। ठीक है, अब देखिए ये अंदर जब ग्रुपिंग करके लाएगा तो केवल चुनमुन के लिए ग्रुपिंग करके उसकी जो मिनिमम आईडी होगी जो कि यहाँ से आएगी वन, इस वन को नॉट इन कर देगा, बाकी सबको डिलीट करेगा। तो चार नंबर ऑफ रिकॉर्ड मेरे डिलीट होने चाहिए। अभी सेलेक्ट होके क्लियरली मुझे दिख रहा है कि वन वाली आईडी मेरी निकल गई है। अब इसी के लिए मैं डिलीट चला देता हूँ। जैसे ही डिलीट चलाता हूँ आप देखेंगे कि आपकी टेबल से जो चुनमुन वाले के लिए जो duplicate रिकॉर्ड थे वो सारे के सारे यहाँ पर डिलीट हो जाएंगे। फोर रिकॉर्ड डिलीटेड, मैं इसको कमिट कर देता हूँ। कमिट करने के बाद अब इसका सेलेक्ट चला के देखता हूँ दोस्तों, तो देखिए सेलेक्ट में क्या आएगा। अब मेरे पास सेलेक्ट चलाता हूँ, सेलेक्ट में अगर मैं चुनमुन को फ्रीज करता हूँ तो देखिए चुनमुन का मेरे पास अब सिंगल एक रिकॉर्ड आएगा जो वन वाला था। ठीक है दोस्तों, अब अगर मुझे सारे डिलीट करने हैं तो मुझे क्या करना है दोस्तों, मुझे अपनी वेयर कंडीशन से चुनमुन को हटा देना है। समझ रहे हैं आप? तो ये मैं चुनमुन को यहाँ पे हटाने वाला हूँ। देखिए ये मैंने ये चुनमुन को हटा दिया है। अब जितने भी मेरे duplicate records होंगे वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर डिलीट हो जाएंगे। देखिए एट नंबर ऑफ रोज मेरी यहाँ डिलीट हुई हैं। डिलीट होने के बाद कमिट कर देते हैं तो जितनी भी मैंने सबसे पहले अपनी जो रिकॉर्ड इंसर्ट किए होंगे वो रिकॉर्ड यहाँ पर रह गए होंगे, बाकी सारे रिकॉर्ड यहाँ से डिलीट हो गए होंगे। तो ये तो कंसेप्ट हुआ दोस्तों मेरा वो वाला जिसमें आईडी मेरे पास सिस्टम में थी। चैलेंज मुझे तब आता है जब आईडी का कॉलम मेरे पास नहीं होता है। तो उसके लिए हम दूसरी वीडियो की तरफ रुख करेंगे।
सो होपफुली दोस्तों लैब के अंदर इजीली आपने ये अंडरस्टैंड कर लिया होगा कि किस तरीके से आईडी बेस्ड डेटा को मिन मैक्स के तरीके से कि आपको सबसे पहले वाला डेटा चाहिए या सबसे लास्ट में जो डेटा इंसर्ट हुआ है वो डेटा चाहिए, कौन सा डेटा आपको चाहिए कौन सा नहीं चाहिए, इसके बेसिस पे इजीली आपने समझ लिया होगा कि डुप्लीकेट डेटा को कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, कैसे डिलीट करते हैं। अगर अपने भाई का ये काम आपको अच्छा लगे, आपको समझ में आए, आपको लगे लेमैन टर्म में आपको ईजिली मैं समझाने में सक्सेसफुल रहा हूँ, तो दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट करके अपने रिक्वायरमेंट, अपने सजेशंस अपने भाई तक लगातार इसी तरीके तक पहुंचाते रहिएगा। सो दोस्तों फिर से मुलाकात होगी डुप्लीकेट डेटा को आइडेंटिफाई करने के एक दूसरे तरीके के साथ दूसरी वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों थैंक यू सो मच।